हेलो फ्रेंज चलिए मैं आपको आज फिर से एक और नैट जान की लड़ू को पाल जी के लिए ड्रेस बताऊंगी जो बनाने में बिलकुल ईजी है जिसके लिए मैंने यहाँ पे दो कलर ले लिए हैं और यह मैंने बेबी बूल ली है दोनों ही और यह बहुत ही सॉफ्ट होत है तो इसी से मैं आपको लड़ू पाल जी के लिए ड्रेस बनाना बताऊंगी और यहां प 저기 10 lived यहां पे प्रेट च्छेमन पर काना जी के लिए बहुत ही सीमपल सी आपको ढ़र्येस बनाना बताएंगे जो बनाने में बिलकुल यह उड़ा आश्चा लगे तो प्लेस स इस तरह का यह गोला लिया है यह थोड़ा सा मिक्स है इसमें यह देखिए तो इसी से मैं आपको बहुत ही प्यारी शी ड्रेस बनाना बताऊंगे और यह 6 नमबर लेड़ू को पाल जी के लिए हम ड्रेस बताएंगे आपको तो चलिए हम यहां पर 6 नमबर के लिए 12 डालते है इस तरह से यह अलग सी चोली हम बताएंगे आपको जो बनाने में बिलकुल ईजी है तो यहां पर मैं 12 फंदे ले लेती हूं इस तरह से यह देखिए तो देखिए फ्रेंज मैंने यहां पर 6 नमबर के लिए 12 फंदे ले लिए हैं अब यह देखिए यहां पर हम इसको इस त बनाएंगे दस पंदे मैं सीधे सीधे बनाऊंगी और लाश्ट के दो फंदे हम उल्टा बना लेंगे दस पंदे मैंने बना लिए हैं और लाश्ट के दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे इस तरह से और उल्टी स्लाई को हम पूरा उल्टा बनाएंगे तो यहाँ पे हम इसी तरह से इसको बनाते हुए जाएंगे और यहाँ पे मैं बारिश लाइया बना लेती हूँ यहाँ पे मैं बारिश लाइया बना लेती हूँ इस तरह से यह देखिए इस तरह से और ये हम आपको कॉलर वाली ड्रेस बताएंगे जिसमें हम कॉलर भी बनाएंगे तो बिल्कुल इजी तरीके से और बहुत ही आसान तरीके से आपको कॉलर भी बताएंगे आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो प्लीस इसे जरूर लाइक करें और शेयर करें और कमेंट करके जुरूर बताएं ये लेखिए सोरी इस फंदे को भी हम उल्टा ही बना लेंगे इस तरह से उल्टी चलाई को हम पूरा उल्टा बनाएंगे तो यहाँ पर मैं दस चलाईयां बना लेती हूँ इसी तरह से इसके बाद आपको फिर से दिखाती हूँ तो देखिए फ्रेंज मैंने यहाँ पर बारिश लाईयां बना ली हैं ये इस तरह से और इसी तरह का मैं दूसरा पार्ट भी बना के कम्प्लिट करूँगी ये रिखिए यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा इसी तरह का हम दूसरा पार्ट भी कम्प्लिट कर लेते हैं इसके आगे आपको फिर दिखाते हैं तो देखिए फ्रेंज, यहाँ पर दौनों पार्ट हमारे बनके कम्प्लिट हैं ये रिखिए इस तरह से अब हम दौनों पार्ट की उल्टी तरफ हैं तो उल्टी तरफ से हम ये रिखिए इनको एक साथ मनाएंगे यहां पर तो देखिए किस तरह से इनको हम जौन्ट करेंगे उल्टी शलाई पर हैं हम दोनों पाटों में बारे बारे शलाईया मैंने बना ली है छे नमबर के लिए यह रिखिए एक पाट बन चुका है अब इसको भी हम यह उल्टी तरफ है इसको भी हम इसी में यह रिखिए इस तरह से बना लेते हैं यह रिखिए जो हमने दो दो फंदे उल्टे उल्टे बनाए थे वो दोनों तरफ बाहर की तरफ आ गए है और हम भी नहीं यहाँ पे यह रिखिए दोनों पाटों को एक साथ जोंट कर लिया है और छे से उस साथ नमबर लड़गो पाल जी को भी आराम से आ जाएगी अब यह रिखिए यहाँ पे दोनों पाट मिल गए है इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पे दो फंदे हम उसी तरह से उल्टे बनाएंगे बाकी के फंदे हम सीधे बना लेंगे यह रिखिए और लाश्ट के दो फंदे हम उल्टे बना लेंगे तो यहाँ पे मैं इसी तरह से इसको चार सलाईयां बना लेती हूँ इसके आगे आपको फिर दिखाते हैं चार सलाईयां यहाँ पे बनाते हैं यह रेखी इस तरह से इस दागे को इस तरह से हम लगा लेते हैं और लाश्ट के मैं आपको यह देखिए सारे फंदे मैंने 24 फंदे एक साथ ले लिये हैं यह रखी लाश्ट के दो फंदे भी यहां पर इल्टे बनाएगे अब यहाँ पर यह देखिए दोनों हमने जौंट कर दिये हैं एक साथ अब हम क्या करेंगे यहाँ पर हम चार सलाईयां बना के कंप्लीट कर लेते हैं उल्टी तरफ से उल्टा बनाएंगे और सीधी तरफ से हम सीधा बनाएंगे और दोनों तरफ के दो-दो फंदे उल्टे बनाएंगे तो बना लेते हैं इसको इसी तरह से तो देखे फ्रेंज मैंने यहाँ पे चार सलाईयां बना ली हैं और यहाँ पे मैंने दोनों पाटों में बारे-बारे सलाईयां बनाई थी यानि की दौनों तरफ की 24 सलाईयां ये रेखे अब यहाँ पर मैंने ये 4 सलाईयां बना लिए इसके बाद हम उल्टी तरफ हैं उल्टी तरफ से हम क्या करेंगे सारे फंदे यहाँ पर बंद कर देते हैं ये रेखे इस तरह से इसके बाद आपको फिर से दिखाती हो तो यहां पर कुछ अलगसी चोली हमने बनाई है यह रेखी इस तरह से हमारी चोली बन चुकी है अब हम क्या करेंगे? यहां पर हम अपना कोलरवाला गला बनाएंगे तो गला हम अंदर से बनाएंगे तो दिखिए यहाँ पे हम फंदे उठाएंगे तो यहाँ पे हम हर चैन को गिन लेंगे तो यहाँ पे यह दिखिए आदे उससे फंदे हमने इस तरह से उठाने है यह दिखिए यह दिखिए इतना इसको छोड़ते हमने फंदे उठाने हैं यहाँ से ये देखिए, हर चैन से हम फंदे उठाएंगे ये देखिए इस तरह से हर चैन से फंदा हम उठाते हुए जाएंगे और दूसरी तरफ भी हम उतना ही छोड़ेंगे यहाँ पर ये देखिए, जिस तरह से मैंने यहाँ पर छोड़ा हुआ है दोनों तरफ बरावर बरावर हमने छोड़ना है ये देखिए इस तरह से तो अलग सी चोली हम आपको ये बता रहे हैं आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज जरूरी से लाइक करें और शेर करें अपने दोस्तों के साथ तो देखिए मैं यहाँ पर वी इस साइड भी दोनों तरफ उल्टा उल्टा आ गया इस साइड भी हम इसी तरह से यहाँ से इतना ही फंदा उठाएंगे इसको छोड़ते हुए ये रेखिए इस तरह से आप यहाँ पर नाप सबते हैं ये रेखिए इस तरह से दौनों को एक साथ लगाते हुए यहां तक हमने फंदे उठाने हैं तो चलिए मैं उठा लेती हूँ तो देखी फ्रेंस हमने दौनों तरफ बराबर बराबर छोड़ दिया है और बीच से हमने गले से फंदा यहां पर उठा लिया है इसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर यह देखी उल्टी चलाई को हम पूरा उल्टा बना लेंगे इस तरह से और दोनों तरफ से हमने यह कॉलर बनाना है तो कॉलर वाला गला हम उल्टा ही बनाएंगे इन फंदों को हम उल्टा बनाएंगे एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, और ये तहरा, चोदा, पंद्रा, और ये रेखिए, सोला, सोला फंदे हम उठा चुके हैं, अब ये रेखिए हम यहाँ पे, उल्टी शलाई को भी बना चुके हैं, अब हम क्या करेंगे, दोनों तरफ से पहला फंदा उतार के और हम इसको उल्टा-उल्टा बनाते हुए जाएंगे, और यहाँ पे हम हर फंदे से फंदा इस तरह से बढ़ा लेंगे, ये रेखिए, पहले फंदे पे नहीं बढ़ाया है, और लास्ट के पे नहीं और हर फंदे से फंदा हम बढ़ा रहे हैं यहां पर यह देखिए कि एक उल्टा बनाया और एक सीधा बना लिया कि इस तरह से कि यह देखिए तो बिल्कुल आसान तरीका है यह भी और बिल्कुल न्यू डिजाइन चोली हमने यह बनाई है इस तरह से आराम से यह बन जाएगी तो देखिए मैंने यहां पर लाश्ट के फंदे पर हम नहीं बढ़ाएंगे हर फंदे से फंदा हमने बढ़ा लिया है तो यहां पर मैं इसी तरह से इसको यह देखिए तो बढ़ा लिया है हर फंदे से फंदा अब इसको हम दोनों साइट से उल्टा उल्टा बना के इसको पांस सलाईढा बना लेते हैं और इसके बाद आपको फिर दिखाते हैं तो चलिए मैं पांस सलाईढा इसको बना के कंप्लीट करती हूँ रेखी फ्रेंस मैंने यहां पर चार सलाईढा ये बना ली हैं एक, दो, तीन, चार और हम हैं अब उल्टी तरफ तो उल्टी तरफ से हम इसमें अपना ब्लू कलर लगा देते हैं आपको जो भी कलर पसंद है आप उसको लगाएं ये रिखें ब्लू कलर लगाते हुए हमने इस तरह से इसको बना लेना है ये रिखें इस तरह से तुम ही यहाँ पे पांचमी सलाई पे अपनाई सारे फंदे बन करेंगे यहाँ पे मैंने ब्लू कलर लगा दिया है उल्टी तरफ से और हम सीधी तरफ से सभी फंदों को बन करेंगे अब यहाँ पे तो यहाँ पे मैं सभी फंदे बन कर देती हूँ यह देखें इस तरह से नहीं ज्यादा टाइट घटाना है और नहीं ज्यादा डीला इस तरह से आराम से आप सभी फंदों को बन कर दें तो चलिए यहाँ पे हम सभी फंदों को बन कर लेते हैं इसके आगे आपको फिर दिखाते हैं यह देखें तो देखें फ्रेंज मैंने यहाँ पे सभी फंदे बन कर दिये हैं और यहाँ पे यह हमारी कॉलर बन के कंपलीट है यह देखें इस तरह से यह देखें तो यहाँ पर यह हमारी चोली बनके complete है यह देखिए इस तरह से इसका यह देखिए बहुती सुन्दर और बहुती सिंपल तरीके से एकदम हमारी चोली बनके यहाँ पर यह देखिए कॉलर वाली complete है इसके बाद हम क्या करेंगे यहाँ पर यहाँ से हम जो हम 12 फंदे डाले थ यहां पर हम 12 फंदे यह उठा लेंगे गेरे के लिए यहां से गेरे के इस तरह से तो इसमें मुझे हर चैन से 12 फंदे ही उठाने हैं जो मैं 12 फंदे डाली थी गेरे कि कि इस तरह से कि दो हर चैन से निकालते हुए तो यहां तक मैं यह बारा फंदे ले लेती हूं इसके आगे आपको फिर से दिखाऊंगी कि कहां से हमने फंदे उठाने हैं तो देखिए फ्रेंस यहाँ पर 12 फंदे हमने उठा लिए हैं यह रेखिए तो यह देखिए 12 फंदे यहाँ पर उठा चुके हैं हम इसके बाद हम इस तरह से यहाँ से अपनी बाजू को छोड़ते हुए यह देखिए यहां से हम इस तरह से 24 फंदे उठाएंगे हर चैन से निकालते हुए यह रिखिए इस तरह से तो हर चैन से निकालते हुए हम यहां पर 10 फंदे उठा चुके हैं और 24 फंदे हम यहां से यहां तक उठाएंगे इसके बाद हमने फिर से यहां से 10 फंदे उठाने हैं कि यहां से मैं यहां तक इनको 24 फंदों को उठा लेती हूं आगे 10 फंदों मैं आपको फिर से दिखाती हूं तो देखे फैंस मैंने यहां पर 24 फंदे उठा लिए हैं अब यह देखिए यहां से फिर से हम इसको इस तरह से यह देखिए 10 फंदे उठा लेंगे यहां पर तो य मैंने यहां पर 12 फंदे डाले थे जो दो पार्ट मैंने अलग-अलग बनाए थे 12 फंदे डाले थे दोनों में तो मैंने यहां पर 12 फंदे हर चैन से उठा लेने हैं यहां तक रिखिए फ्रेंस यहां पर हमने सबी फंदे उठा लिये हैं यहां पर हमारे 40 और 8 फंदे हो चुके है 48 फंदे यह रिखिए अब हम क्या करेंगे यहां पर हम सबसे पहले यह रिखिए दो सलाईया इस तरह से उल्टी उल्टी हम बना लेंगे दो सलाईयां यहाँ पर मैं उल्टे उल्टे इस तरह से बना लेती हूँ यह रिखिए इस तरह से यह यह हमने चोली अलक्सी बनाई है यह रिखिए तो मैं इसको दो सलाईयां उल्टा उल्टा यहाँ पे तीनों हिस्सों के फंदों को जौंट करते हुए यह रिखिए यह इस तरह से बना लेती हूँ दो सलाईया इसके आगे आपको फिर दिखाएंगे तो चलिए बनाते हैं दो सलाईया देखी फ्रेंस मैंने यहां पर दो सलाईया उल्टी उल्टी बना ली हैं अब इसके बाद हम क्या करेंगे यहां पर यह रिखिए तो चोली यहां पर बनके कंप्लीट है इस तरह से यह रिखिए और यह हमारी दोनों बाजू हो गई है यह रिखिए अब हम क्या करेंगे इसमें अब यहां से यह रिखिए हम पहला फंदा उतारेंगे और हमने दो बना लिए और यह तीन चोथे फंदे पे हम यहां पर जाली बनाएंगे फिर हम क्या करेंगे एक, दो और ये तीन चोथे फंदे पे जाली बनाएंगे एक, दो, तीन चोथे फंदे पे जाली बना लेंगे एक, दो, तीन तीन फंदे मैंने उल्टे बनाएं हैं और चोथे फंदे पे जाली बना ली है तो यहाँ पर ये देखिए एक, दो, तीन, चार और ये रिखी पांच, तीन फंदे उल्टे, और ये रिखी छे, फिटीन फंदे उल्टे, और ये साथ, फिटीन फंदे उल्टे, और ये आठ, तो यहाँ पर आठ जालिया हम बना चुके हैं, फिर हमने तीन फंदे उल्टे, और ये रिखी नौ, और ये रिखी दास, और ये 11, तो 11 जालिया यहाँ पर बना चुके हैं, तोटल, अब इसी तरह से हम इसको यहाँ पर घेरा इसका बनाते हुए जाएंगे, इसका घेरा मैं इसी तरह से यहां पे बनाते हुए इसको उल्टी तरफ से उल्टा बनाना है और बाकी के फंदे सब भी उल्टे बनाने हैं तो चलिए हम ये उल्टी सलाई बनाते हैं, सीधी पर एक बार आपको फिर दिखाएं, तो देखें मैं फिर से सीधी सलाई पर हूँ, सीधी सलाई पर हम पहला फंदा उतार लेंगे दागा अपनी तरफ, अब यहां पर हमने तीन बनाये थे, इस बार हम चार बनाएंगे, जो भी हम उल्टा बना लेंगे, और यहां पर यह दूसरी जाली हम बना रहे हैं, अब यह देखें, एक, दो, और यह तीन, और यह देखें, चौथा फंदा बढ़ा हुआ, और यहां पर जाली बनाएंगे, इस तरह से इसका हम घहरा बनाके, यहां पर कंप्लेट करते हैं, यह देखिए इस तरह से तो चलिए बनाते हैं इसी तरह से इसको और इसके बाद आपको फिर दिखाते हैं यह देखिए इसका घेरा मैं इसी तरह से बनाके कंप्लिट कर लेती हूँ इसके बाद आपको फिर दिखाती हूँ तो बिल्कुल इजी है यह बनाना इसको गे देखिए तो चलिए बना लेते हैं तो देखिए फ्रेंज हमने यहां पर यह आठ जालियां मैंने बना ली हैं यह देखिए इस तरह से एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ इसके बाद हम आठ जालियां बनाने के बाद यहां पर इसको उल्टा उल्टा हम बना रहे हैं इस तरह से और लाश्ट में हम अपना ब्लोग कलर लगा देंगे उल्टी उल्टी शलाईयां बनाने के बार कि जिस तरह से हमने कॉलर पर लगाया है उसी तरह से यह देखिए तो चलिए बनाते हैं देखिए हम यहां से इसमें जाली नहीं बना रहे हैं और उल्टी उल्टी शलाईयां हम तीन सलाईयां इसमें बना लेंगे और चौती शलाईयां पर हम ब्लू कलर को लगा के यहां पर उसी तरह से फंदे घटाएंगे जिस तरह से कॉलर पर हमने यह घटाए हुए हैं कलर को लगाते हुए तो तीन सलाइयां ते इसी कलर से पनाइंगे और च굿 हें कि यहां पर सारे फंदे ऐता देंगे और यहां पर इस तरह से यह हमारी ड्रeas में किंप्लिट है और इसमें हमने कुछने करना और यह झ्यां के लिए कॉलर हमने बना लिया है इस तरह से यह देखिए तो चलिए हम इसको इसी तरह से सभी फंदे घटा के आपको फिर दिखाते हैं